Hello everyone, welcome back to my channel cook with Rahat. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। तो यहाँ ले लिया है देखिए मैंने एक कप गेहूं का आटा। आप इसमें इसकी जगह आटे की जगह आप मैदा भी ले सकते हैं, मैं यहाँ आटे से बना रही हूँ। अब इसमें डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसमें ऐड करेंगे हम दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप चाहे तो यहाँ बटर भी डाल सकते हैं मेल्ट करके, आप देसी घी भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। अब अच्छे से इन दोनों चीज़ों को आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पानी ले लिया है मैंने। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे हम गूंथ लेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके डालें। अच्छा सा सॉफ्ट डो तैयार करना है। जब हम इसके अंदर तेल वगैरह डालते हैं ना तो इससे तो थोड़ा आटा और या paratha या हमारी रोटी बहुत सॉफ्ट तैयार होती है। तो देखिए इसी तरीके से आटे को हम तैयार कर लेंगे और इस तरीके से मुक्की मारते हुए आटा गूंदे तो बहुत अच्छा तैयार होता है। और देखिए यहाँ आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है मेरा। अब इसे हम रख देंगे रेस्ट के लिए कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए, फिर पराठे तैयार करेंगे। तो यहाँ इसे मैं एक बर्तन से ढक दूँगी। आप चाहे इसके ऊपर कपड़ा रख के इसे ढक सकते हैं। मैं यहाँ इस तरीके से ढक के छोड़ दूँगी। अब यहाँ ले ली है मैंने एक इस तरह का एक कटोरा या बाउल ले लें। अब इसमें मैं दो अंडे इस तरीके से फोड़ के डाल दूँगी। ये जो अंडे थे ना मेरे पास, दो जर्दी वाले अंडे थे, ये मैंने दो ही अंडे लिए हैं। इसमें आपको तीन से चार जर्दी नज़र आ रही होंगी, मगर ये दो ही अंडे थे, तो इसमें दोनों में ही दो दो जर्दियाँ निकली थी। अब अच्छे से अंडों को हम इस तरीके से फेंट लेंगे। अब सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक, क्योंकि नमक के बिना तो कोई चीज़ भी अच्छी नहीं लगती। तो यहाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें और ध्यान रहे आटे के अंदर भी हमने नमक डाला है। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है अपने जायके के मुताबिक, जितना मेरे बच्चों को चाहिए। थोड़े से मैंने यहाँ डाले हैं चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है, थोड़े से दिखते हुए उसमें अच्छे लगते हैं। अब यहाँ डाले हूँ हरी मिर्च, थोड़ी तीखी वाली है, बच्चे बड़े हैं तो मैं इस हिसाब से बना रही हूँ। आप ज़्यादा ही छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं, अगर मिर्ची नहीं खाता है तो स्किप कर दें, अगर खाता है तो बच्चे के हिसाब से ही ऐड करें। थोड़ी सी प्याज डाली है, थोड़े से टमाटर और कटा हुआ थोड़ा सा हरा धनिया। अब अच्छे से इन सब चीज़ों को फेंट लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम, हमारे पास ये रखी है थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग, मैं ये ऐड कर रही हूँ, ये डाल देंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है ये। इसे भी डालने के बाद अच्छे से फेंट लेंगे। इसमें हम डालेंगे बच्चों का फेवरेट चीज़। देखिए मेरे पास एक चम्मच मैंने चीज़ ली है, इससे दो पराठे आराम से तैयार हो जाएंगे। तो ये भी डाल देते हैं।
अब बच्चा बड़ा हो या छोटा, चीज़ तो सबको ही पसंद होती है। अच्छे से इन्हें भी मिक्स कर लें। अब इसे रखते हैं हम साइड और आटा देख लेते हैं। देखिए आटा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें से दो इस तरीके से आटे की दो बॉल तोड़ लेंगे। जितने आपको पराठे बनाने हैं इस तरीके से बॉल्स बना लें और इस तरीके से बॉल्स को तैयार कर लेंगे और फिर बनाएंगे हम पराठे। जितने मोटे जितने आपको बड़े बनाने हों उस हिसाब से आप बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ बना ली है। अब इस तरीके से मैं इसकी चंगेरी बना लूँगी। इस तरीके से बना लेते हैं तो आराम से मिल जाती है। अब इन्हें हम इस तरीके से बेलन की मदद से बड़ा कर लेंगे और देखिए बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं। सिंपल paratha जैसे वैसे ही बनता है, कुछ ज़्यादा इसमें झंझट नहीं है। अब इसमें अंदर लगाएंगे हम रिफाइंड ऑयल। आप ऑयल लगाएं, देसी घी लगाएं या मक्खन लगाएं, जो आपको पसंद हो। अब थोड़ा सा सूखा आटा भी अच्छे से इसके ऊपर छिड़क देंगे और छुरी की मदद से इस तरीके से हम इसमें हल्का सा कट लगा लेंगे। रोटी को पूरा नहीं काटना है और इस तरीके से हम ट्रायंगल शेप इसकी बना लेंगे। आसानी से बन जाती है देखिए। और इसे फिर से हम बेल लेंगे। जितना बड़ा आपको paratha बेलना हो उतना बड़ा हम बेल लेंगे। देखिए हो चुका है। अब इसे डालते हैं हम तवे के ऊपर। तवा मैंने रख दिया है, अच्छे से गर्म हो चुका है तवा और paratha भी बिल्कुल तैयार है। तवा मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है मीडियम फ्लेम पर और paratha डालने के बाद तवा अच्छे से गर्म था, paratha डालने के बाद फ्लेम को लो कर दें, क्योंकि अगर हाई या मीडियम रहेगी तो paratha एकदम से जलने लगेगा, जल्दी पकना शुरू हो जाएगा। हमें जल्दी पकाना नहीं है, इसे लो फ्लेम पे हल्का सा सेकना है, उसी से ये paratha हमारा फूलेगा भी और फिर हम इसके अंदर अंडे की स्टफिंग अच्छे से भर पाएंगे। मैं देखिए अभी आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से दोनों तरफ से सेक लें और देखिए ये फूल चुका है। तो अब जो स्टफिंग है आसानी से इसके अंदर जा सकती है। अब इस तरीके से धीरे से आप इसे खोल सकते हैं। देखिए किसी भी चम्मच से, चिमटे से, देखिए आसानी से ही खुल गया है। पराठे को जिस तरीके से खुला है, भाप निकल रही है, उसे इस तरीके से चिमटे से किसी चम्मच से उठा लें और किनारे पर करके इस तरीके से किसी भी चम्मच से इसके अंदर ऐड कर दें। थोड़ा थोड़ा करके डालें जितना एक पराठे के अंदर आ सकता है। इसमें दो ही पराठे बनेंगे क्योंकि दो अंडे मैंने लिए थे, तो दो पराठे आराम से तैयार हो जाएंगे, फूले फूले मोटे मोटे बनेंगे। अगर आप थोड़ा कम कम बनना चाहते हैं तो इसमें तीन से चार भी पराठे बन सकते हैं। अब लगाएंगे घी। फ्लेम को कर दिया है मैंने लो। लो फ्लेम पे हम दोनों साइड से इसे सेकेंगे। फ्लेम को जल्दीबाजी ना करें, हाई फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे इसे नहीं सेकना है, क्योंकि इसके अंदर प्याज टमाटर जो हैं वो अच्छे से नहीं पक पाएगा और चीज़ भी मेल्ट नहीं हो पाएगी।
तो इस तरीके से चम्मच से दबाते रहें। ध्यान रहे ये जैसे निकल रही है इस तरीके से थोड़ी बहुत तो निकल जाती है। तो इसे दबाते हुए किसी भी चम्मच से इसे अच्छे से सेक लें, प्याज वगैरह जो भी है वो अच्छे से पक जाए। फ्लेम को मैंने अभी तक यहाँ लो ही रखा है। लो फ्लेम पे मैंने इसे पराठे को अच्छे से सेक लिया है। paratha अंदर से अच्छे से फूल गया है, जो अंडा है वो भी अच्छे से अंदर से पक चुका है। तो इसे उतार लेते हैं और दूसरा paratha भी हम रेडी कर लेंगे। तो ये मैंने चकोर शेप में बनाया है यहाँ और इसे भी हम सेक लेंगे। तो देखिए ये भी फूल चुका है। अब इसके अंदर डाल देते हैं अंडा और इसे भी हम सेम ऐसे ही सेक लेंगे जैसे हमने पहले वाले पराठे को सेका है। सारी मैंने जितनी भी स्टफिंग थी पूरी डाल दी है। अब इसके ऊपर से लगाएंगे तेल, घी, मक्खन जो आपको पसंद हो और इसे हल्के हल्के इस तरीके से प्रेस करते हुए दोनों पराठों को सेक लेंगे। पलट देते हैं और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। दबाते हुए सेकें क्योंकि अंडा है इसके अंदर तो उसके अंदर भी थोड़ा सा भाप जानी ज़रूरी है, वो उसी से पकेगा। देखिए कितना फूल चुका है, देखिए। अब इसे भी उतार लेते हैं। अब दिखाती हूँ मैं आपको इसे कट करके कि कितना अच्छे से अंदर तक के सिका है और सब चीज़ें पक चुकी हैं, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। देखिए पक चुका है ये। आप रमज़ान में सहरी के टाइम बना सकती हैं, आराम से बच्चों को बना के दे सकती हैं, बड़ों को बना के दे सकती हैं। आप चाहे तो इसके अंदर कुछ और वेजेस भी डाल सकती हैं, जैसे गाजर हुई, पत्ता गोभी हुई, बीन्स हुई, ये भी डाल के अच्छे से बना सकती हैं। मेरे पास यहाँ सब्ज़ी अभी नहीं थी तो मैंने नहीं डाली। तो देखिए ये रेडी हो चुका है हमारा सुबह का नाश्ता। तो आप इस सहरी ज़रूर इस तरीके से ये anda paratha बना के देखिएगा, आपको आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके अंडे पराठे कैसे तैयार हुए हैं और खाने में कैसे लगे हैं। तो मेरी वीडियो कैसी लगती है आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, अपने कमेंट अपने राय वहाँ दे सकते हैं। मेरी ऐसी और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को ज़रूर दबा लें। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।